इस बार हम थोड़ा बड़ा टूथब्रश रोबोट बनाने वाले हैं। तो इसके लिए हमें चाहिए दो पुराने टूथब्रश, या कोई बहुत सस्ते वाले अगर टूथब्रश आपको मिलें तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और हम इस बार एक अलग किस्म की वाइब्रेटरी मोटर का इस्तेमाल कर रहे हैं। ये भी वही जैसे पिछली बार मैंने बताया था कि ये एक डीसी मोटर है, पर इसके ऊपर जो इसमें जो वेट लगा हुआ है वो क्योंकि एक तरफा है, इसलिए ये जो मोटर है जब ये चलती है तो इसमें कंपन होती है, ये वाइब्रेट करती है। और वैसे आपको इस वाले प्रोजेक्ट के लिए भी केवल एक ही कॉइन सेल की ज़रूरत है, पर क्योंकि मेरे पास इस वक्त एक जो ये कॉइन सेल बैटरी होल्डर है उसमें दो कॉइन सेल लगती हैं, इसलिए मैंने दो कॉइन सेल ली हैं। इस बैटरी होल्डर का फ़ायदा यह है कि इसमें ऑन ऑफ स्विच भी है यहाँ पर, तो इसमें फिर ऑन ऑफ स्विच अलग से लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसमें अंदर दो सेल लगेंगी, एक में प्लस और एक में माइनस। तो ये प्लस की तरफ ये वाली कॉइन सेल हमने डाल दी और ये माइनस की तरफ डाल दी और इसको हमने बंद कर दिया। तो अब ये हमारे पास एक बैटरी होल्डर जिसमें कि तीन वोल्ट की दो बटन सेल लगी हैं, तो ये कुल छः वोल्ट का बैटरी होल्डर बन गया है। फिर हम ये जो हमारे पास टूथब्रश थे, हम इनको जैसे हमने पिछली बार किया था इनको काट देते हैं। ये दो टूथब्रश जो हैं ये इस पे चिपका देंगे इस बैटरी होल्डर पर, और दूसरी तरफ जो है वो हम यहाँ पर मोटर लगा देंगे। तो जब ये मोटर चलेगी तो इसमें कंपन होगी और ये टूथब्रश जो है भागेगा। और अगर हम फिर से चाहें तो इसमें भी, इस प्रोजेक्ट में भी हम इसमें और फिर निखार ला सकते हैं। जैसे हम इसमें एलईडी लाइट लगा सकते हैं। ये जो टूथब्रश के ऊपर के हिस्सा था इसको चिपकाने के लिए वही दो तरीके हैं, या तो हम इसमें डबल साइडेड टेप, दो तरफा टेप उससे चिपका सकते हैं, पर मुझे पसंद है ये हॉट ग्लू या गरम गोंद लगाना, तो हम इससे शुरू करते हैं। गरम गोंद को सूखने में एक मिनट लगता है, तो हम इसको थोड़ा सा पकड़ के रखते हैं ताकि वो ठीक से सूख जाए। तो अब ये हमारी ब्रश रोबोट की जो शासी है ये तैयार हो गई है और इसके ऊपर हम लगाएंगे ये वाली मोटर। तो ये मोटर भी लगाने के दो तरीके हैं, इसको हम डबल साइडेड टेप से चिपका सकते हैं, पर मैं कोशिश करता हूँ अगर ये इससे चिपक जाए तो हम एक बार वैसे ही टेस्ट करके देख लेते हैं तार सब जोड़ने से पहले। तो मैं ये जो स्विच है यहाँ पर, ये स्विच को ऑन कर देता हूँ और अब हम ये तार लगा के देख सकते हैं कि ये चल रहा है कि नहीं। अभी हम तार को हल्के से ही जोड़ रहे हैं, बाद में इनको ठीक से जोड़ के देख लेंगे। तो ये जैसा आपको सुनाई दे रहा होगा।
ये ठीक चल रहा है, पर जैसा मैंने कहा था कि ये जो मोटर है ये क्योंकि हमने इसमें दो कॉइन सेल डाली हुई हैं तो ये छः वोल्ट का चल रहा है और ये मोटर जो है ये छः वोल्ट की नहीं है, ये तीन वोल्ट की है। तो हम इस इस वाले उसमें एलईडी भी लगाने लगा सकते हैं। वो दो एलईडी इस सर्किट में अगर हम लगाएंगे तो बहुत हमारा सुंदर एक ब्रश रोबोट बनेगा। तो मैं अभी फिर से इसको टेस्ट करने के लिए केवल यूं ही मोड़ के देख रहा हूँ तार, बाद में इनको ठीक से या तो सोल्डर करूँगा या किसी और तरीके से जोड़ेंगे। तो ये मैंने दोनों एलईडी जोड़ दी हैं और जैसा आप देख रहे हैं ये एलईडी जब मैं लगाता हूँ तो ये जल रही हैं। और एलईडी पे मैंने आपको बताया था कि एलईडी में पोलैरिटी होती है, एलईडी में प्लस माइनस होता है। तो जैसे अगर हम एक नई एलईडी देखें तो आप देखेंगे कि इस एलईडी में एक टांग जो है इसकी ये छोटी है और एक टांग ये जो है ये लंबी है। तो जो लंबी टांग है वो प्लस है, दूसरी टांग माइनस है। तो इसका ध्यान रख के एलईडी को जोड़िए। तो जैसा आप देख रहे हैं कि हमारी दे दोनों एलईडी भी जल रही हैं और जो हमारा brushbot है वो भी चल रहा है। तो चलिए अब मैं इन सबको ठीक से जोड़ देता हूँ और फिर आपको इसके आगे फिर दिखाता हूँ। तो ये हमारा brushbot तैयार हो गया है, पर आप देखेंगे कि मैं पहले ये वाली जो छोटी मोटर थी ये इस्तेमाल कर रहा था, पर जब मैंने लगाया तब मैंने देखा कि इसमें क्योंकि ये बहुत बड़ा इसकी जो जो बॉट है इसकी शासी बहुत बड़ी है, तो ये मोटर बहुत उसके लिए छोटी पड़ रही थी। तो मैंने और कुछ नहीं किया है, केवल ये जो मोटर है ये बदल दी है। ये अभी भी ये वाइब्रेटरी या कंपन वाली मोटर है, पर ये थोड़ी बड़ी वाली मोटर लगा इसमें मैंने लगा दी है। तो अब अगर हम देखें तो मैंने ये सर्किट ये बनाया है कि इसमें दो एलईडी लगाई हैं और एक ये कंपन वाली मोटर है। तो अगर अब मैं इसको ऑन करता हूँ तो देखते हैं क्या होता है। तो यहाँ पे इसका ये ऑन ऑफ स्विच है, तो मैंने इसको ऑन किया तो ये एलईडी जल गई और ये मोटर भी चल रही है। तो अगर मैं इसको नीचे रखता हूँ तो ये हमारा बॉट जो है ये तैयार हो गया है। तो इसमें जो सर्किट हमने बनाया है ये बहुत सरल है, जैसा कि हमने पिछली बार वाले रोबोट में बनाया था सर्किट वही है। इसमें ऑन ऑफ स्विच इस बैटरी होल्डर में पहले से लगा हुआ था, तो हमारे को इस बार ऑन ऑफ स्विच लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ी। और हमने इस मोटर को एक स्विच के तार से और दूसरी तरफ मोटर के तार को एलईडी के तार पर और एलईडी के तार को वापस मोटर के तार पर, इस तरीके का एक बहुत सरल सर्किट बनाया है। अब हम चाहें तो इस रोबोट को और निखार सकते हैं, जैसे हम या तो इसको रोबोट की आंखें बना सकते हैं या हम इन इस इन दो एलईडी को रोबोट के कान बना सकते हैं। तो जैसे मैं ये एक कॉर्क ले सकता हूँ और इस कॉर्क में अगर मैं ये इस तरीके से लगाता हूँ एलईडी और इस कॉर्क को यहाँ चिपका देता हूँ, तो ये हमारे रोबोट की आँख, कान बन जाएंगी। और इसके बाद ये मेरे पास कुछ बनी बनाई आंखें पड़ी हुई हैं, तो अगर मैं इनको चिपका देता हूँ यहाँ पर कुछ इस तरीके से, तो ये हमारा एक सुंदर सा दिखने वाला रोबोट भी बन सकता है। तो मैं इनको चिपका देता हूँ और फिर देखते हैं हमारा रोबोट कैसा चलता है। और हम चाहें तो इसमें और भी निखार ला सकते हैं, जैसे रोबोट की कुछ हम इस किस्म की कोई पूंछ बना सकते हैं या फिर इसकी और टांगें बना सकते हैं। ये सब फिर आपकी कल्पना पर निर्भर करता है कि आप इसके आगे इसमें और क्या निखार लाना चाहेंगे।